नमस्कार फ्रेंड, मैं हूँ सुशील और आप सभी का स्वागत है COOKING WITH FLAME पर। और आज की recipe में हम बनाने जा रहे हैं ice coffee and cold coffee। तो चलिए recipe को स्टार्ट करते हैं। तो दोनों drink को बनाने के लिए हमें एक coffee syrup हमें यहाँ पर रेडी करना है, coffee syrup। तो उसके लिए देख लिया हमने यहाँ पर आधा कप लिया है पानी, यानी कि 150 एम एल हमने यहाँ पर पानी लिया है। और पानी हल्का सा गर्म हो जाए तब हमने इसमें ऐड कर दिया है coffee पाउडर। तो यहाँ पर हमने चार बड़े चम्मच हमने यहाँ पे coffee पाउडर के ऐड कर दिए हैं। ये देखिए, ये चार बड़े चम्मच ऐड करके उसको अच्छे से मिक्स कर लेना है। जब ये अच्छे से मिक्स हो जाए तब हमने इसमें ऐड कर देना है वाइट शुगर। तो यहाँ पर करीब हमने फिफ्टी ग्राम वाइट शुगर यहाँ पर ऐड कर दी है। वाइट शुगर ऐड करने के बाद इसको हम मीडियम flame पर अच्छे से कुक कर लेंगे ताकि जो हमारी शुगर है वो अच्छे से डिजॉल्व हो जाए और जो coffee है और जो शुगर है और वाटर वो अच्छे से मिक्स होकर एक अच्छा सा हमारा जो syrup है, coffee syrup जो हम drink में यूज़ करने वाले हैं, वो हमारा बन के रेडी हो जाए। तो flame को हमने मीडियम रखना है, ज़्यादा हाई टेम्परेचर नहीं करना है। मीडियम flame पर हमने इसको करीब एक से डेढ़ मिनट तक ही कुक करना है, ज़्यादा देर हमें इसे कुक नहीं करना है। सिर्फ इतने देर हमने इसको कुक करना है ताकि जो हमारी शुगर है वो coffee पाउडर और मिल्क साथ अच्छे से डिज़ोल्व हो जाए। तो तकरीब डेढ़ से दो मिनट हो चुके हैं और coffee का जो syrup है वो हमारा बन के बिल्कुल रेडी हो गया। आप देख सकते हैं flame को हमने गैस को बंद कर दिया है और ये देखिए, ये हमारा जो coffee syrup है वो बनके बिल्कुल रेडी हो चुका है। Coffee syrup रेडी होने के बाद हम इसे एक अलग बर्तन में खाली करके इसको हम ठंडा कर लेंगे। आप चाहे तो फ्रिज में रख के भी इसे ठंडा कर सकते हैं या आप इसे रूम टेम्परेचर पर कंटिन्यू से स्टर करते रहिए, ये आप उसे वहाँ पे रूम टेम्परेचर पे भी ठंडा कर सकते हैं। तो coffee syrup ठंडी करने के बाद अब हम यहाँ पर ice coffee बनाना स्टार्ट करेंगे। तो देख लिए, ice coffee बनाने के लिए हमने सबसे पहले लिया है ग्लास, खाली ग्लास, एक बड़ा सा ऐसा ग्लास है। तो इस ग्लास में को हम फिल कर देंगे आइस क्यूब से। ये देखिए, ये हमने ग्लास को आइस क्यूब से फुल कर दिया है। और जब आइस क्यूब अच्छे से फुल हो जाए तब हम इसमें ऐड करेंगे जो हमने coffee syrup बना के यहाँ पर रेडी किया है, वो coffee syrup हम यहाँ पर ऐड कर देंगे। ये देखिए, ये हमने यहाँ पर ऐड कर दिया coffee syrup. और coffee syrup हमने यहाँ पर ऐड किया है लगभग चार बड़े चम्मच यहाँ पर हमने coffee syrup ऐड कर दिया है। आप अपने टेस्ट के अकॉर्डिंग, आप कितना स्ट्रॉन्ग coffee पीना चाहते हैं आप उसके अकॉर्डिंग कम या ज़्यादा कर सकते हैं। Coffee ऐड करने के बाद अब हम इसमें ऐड करेंगे चिल्ड मिल्क। ये देखिए, ये चिल्ड मिल्क हमने यहाँ पर ऐड कर देना है और ग्लास को एकदम हमने फिल कर देना है। ये देखिए, ये जो हमारी ice coffee है वो लगभग बनके रेडी हो गई है। ये देखिए, और coffee का जो syrup है वो आप अपने अकॉर्डिंग कम या ज़्यादा कर सकते हैं। बस तो ice coffee हमारी बनके बिल्कुल रेडी हो गई है। बस पीने से पहले आप इसको अच्छे से स्टर कर लें, इसे मिक्स कर लें ताकि जो आपका coffee syrup है और जो आपका चिल्ड मिल्क है वो अच्छे से मिक्स हो जाए।
तो हमारी आज की iced coffee बनके बिल्कुल रेडी हो गई। और सेकंड recipe हमारी है cold coffee की, तो चलिए उसे भी बनाना स्टार्ट करते हैं। हमने लिया है मिक्सर का जार और उसमें हमने ऐड कर दी है दो स्कूप चॉकलेट आइसक्रीम। आप इस चॉकलेट आइसक्रीम की जगह यहाँ पर वनीला आइसक्रीम भी ऐड कर सकते हैं, बट मेरे पास चॉकलेट आइसक्रीम अवेलेबल थी, मैंने यहाँ पर दो स्कूप चॉकलेट आइसक्रीम यहाँ पर ऐड कर दी है। चॉकलेट आइसक्रीम ऐड करने के बाद अब हम इसमें ऐड कर देंगे चिल्ड मिल्क। ये देखिए, ये हमने यहाँ पर करीब 200 हंड्रेड हमने यहाँ पर ऐड कर दिया है chilled milk. Chilled milk add करने के बाद अब हम यहाँ पर ऐड कर देंगे coffee syrup, जो हमने अभी coffee syrup बना के रेडी किया है, जैसे हमने ठंडा किया है, वो जब coffee syrup ठंडा हो जाए तब हम यहाँ पर दो बड़े चम्मच, ये देखिए, हम यहाँ पर ऐड कर देंगे coffee syrup. तो आप अपने टेस्ट के अकॉर्डिंग अगर आपको ज़्यादा स्ट्रॉन्ग cold coffee पीनी है तो आप यहाँ पे दो से तीन चम्मच भी ऐड कर सकते हैं। और इसमें हम ऐड कर देंगे तकरीब दो चम्मच हम यहाँ पर ऐड कर देंगे कंडेंस मिल्क। कंडेंस मिल्क हमने यहाँ पर ऐड करने के बाद अब हम इसमें ऐड कर देंगे वाइट शुगर। ये देखिए, टेस्ट के अकॉर्डिंग आपको कम या ज़्यादा करना है तो आप कर सकते हैं। तो सभी इंग्रेडिएंट्स हमने यहाँ पर मिक्सर जार में ऐड करके अब उसे हमें ग्राइंड कर लेना है। तो लीड को कवर करके और अब हम इसे ब्लेंड कर लेंगे। तकरीब एक से डेढ़ मिनट तक इसको हमने हाई स्पीड पर हमें इसे ब्लेंड कर लेना है ताकि जो हमारे सभी इंग्रेडिएंट्स हैं वो अच्छे से मिक्स हो जाए और एक हमारी बढ़िया सी cold coffee बन के रेडी हो जाए। तो एक से डेढ़ मिनट तक हमने इसको cold coffee को अच्छे से ब्लेंड कर लिया है। तो cold coffee जो हमारी वो रेडी हो गई है। तो चलिए अब हम ग्लास की थोड़ी सी डेकोरेशन कर लेते हैं, उसे थोड़ा सा फैंसी बना लेते हैं। तो देखिए हमने लिया है ग्लास, ग्लास में हमने ऐड कर दिया है चॉकलेट syrup. ये देखिए, ये ग्लास था, हमने इसमें चॉकलेट syrup ऐड कर दिया है। बिल्कुल सिंपल और इजी तरीके से आपने इसको ग्लास को अच्छे से इस तरह से चॉकलेट syrup को ऐड कर देना है ताकि एक ग्लास में आपकी एक अच्छी लुक आए। तो ग्लास को थोड़ा सा डेकोरेट करने के बाद अब हम इसमें ऐड कर देंगे cold coffee. ये देखिए, ये हमने यहाँ पर ऐड कर दी है cold coffee. ग्लास को फुल कर देंगे क्योंकि ये हमारी cold coffee बनके बिल्कुल रेडी हो गई है। तो हल्की सी गार्निश अभी हम और करेंगे और ये हमने ऊपर इसकी कर दी गार्निश व्हिप क्रीम से। अगर आपके पास अवेलेबल है तो आप व्हिप क्रीम ऐड कर दीजिए, अगर आपके पास अवेलेबल नहीं है तो आप इसकी जगह पे आप वनीला आइसक्रीम के स्कूप भी ऊपर से ऐड कर सकते हैं और इसकी अच्छी सी गार्निश कर सकते हैं। वनीला आइसक्रीम या व्हिप क्रीम ऊपर से टॉपिंग करने के बाद इसमें हम हल्का सा स्प्रिंकल कर देंगे coffee पाउडर। ये देखिए, ये coffee पाउडर हमने ऊपर से हल्का सा स्प्रिंकल कर दिया है और हल्का सा हम इसमें ऐड कर देंगे चॉकलेट syrup. ये देखिए, ये हमने ऐड कर दिया चॉकलेट syrup. तो जो हमारी cold coffee है वो बिल्कुल बनके रेडी हो गई है। ये देखिए, तो आप घर पर एक बार इस cold coffee को जो थोड़ी सी डिफरेंट है आप ज़रूर ट्राई करें। तो दोनों drink हमारी बनके रेडी हो गई हैं, cold coffee और ice coffee. एंड फ्रेंड, इसकी recipe मैंने नीचे डिस्क्रिप्शन बॉक्स में भी दे रखी है, आप चाहें तो उसे वहां से भी फॉलो कर सकते हैं। And thank you for watching my video and फिर मिलेंगे न्यू recipe के साथ।